जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 21 अगस्त 2021 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज भगवान शनिदेव की कृपा व शुभ ग्रहों की दृष्टि से आज 12 में से छह राशियां भाग्यशाली रहेंगी। इन छह राशि वालों में आज है मेष, कर्क, सिंह, वृश्चिक, मकर और मीन राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज श्रावण मास शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत श्रवण नक्षत्र से होगी और मकर राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के तिरपन मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छह बज के पचपन मिनट पर होगा। और आज राहु काल प्रातःकाल नौ बज के आठ मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातःकाल दस बज के छियालीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। और आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा भी करने से बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो आज के दिन आप उड़द या अदरक खा करके यात्रा कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ शुभ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के पचास मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस समय अवधि में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि सांसारिक दृष्टिकोण से आज का दिन आपके लिए कुछ बदला हुआ रहेगा। भौतिक सुख सुविधाओं वाली वस्तुओं की खरीदारी आप कर सकते हैं। विपरीत लिंग के साथ अच्छा समय व्यतीत करने का समय रहेगा। किसी व्यक्ति की मदद के लिए आगे आएंगे तो दिन आपके लिए उत्तम होगा और कार्य क्षेत्र में शत्रुओं को पराजित आप कर पाएंगे और नए काम की रूपरेखा आप बना सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय अति उत्तम है। अगर किसी शिक्षण संस्थान में एडमिशन आपको प्राप्त करना है तो आपके लिए मार्ग आज प्रशस्त हो सकेंगे। माता के स्वास्थ्य का आज विशेष ध्यान रखें। तो आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है।
शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता की यथाशक्ति पूजन करें, श्रीफल चढ़ा करके शमी पत्र अर्पित करें और ओम रवि पुत्राय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि अपनी योग्यता को विकसित करने का अवसर आपको मिलेगा और रोजगार से संबंधित ज्यादातर युवाओं की चिंताएं खत्म होगी। माता पिता की सेवा का अवसर प्राप्त होगा और पारिवारिक बिजनेस में पिता का मार्ग भी आपको मार्गदर्शन मिलेगा। फिजूल खर्ची और लापरवाही से आज आपको बचना चाहिए, अन्यथा आपकी मुश्किलें आज बढ़ सकती है। रिश्तेदारों से धन का लेन देन करने से बचें, अन्यथा आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं। आज जो है संतान के विवाह से संबंधित कोई शुभ सूचना आपको मिल सकती है। आज के दिन शेयर मार्केट में निवेश करना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में काले वस्त्र में काले उड़द रख करके दान करें और शमी पत्र चढ़ावें और ओम शम शनैश्चराय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कार्यस्थल पर नई योजनाएं सकारात्मक परिणाम लेकर के आएगी और भाइयों की सहायता प्राप्त कर पाएंगे। अनियोजित खर्चे आपकी आर्थिक स्थिति को डामाडोल कर सकते हैं। माता से कुछ वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, इसलिए प्रेमपूर्ण व्यवहार करें, जिसकी वजह से आपका पारिवारिक वातावरण तनाव भरा भी हो सकता है। जीवन साथी की आवश्यकताओं को पूरा करेंगे और आज का दिन खरीदारी करने के लिए अच्छा है। विद्यार्थी वर्ग को अपनी योग्यता परखने का अवसर मिलेगा। निजी संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। जरूरी चीजों पर बातचीत आप कर पाएंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में तेल का दान करें, काली ध्वजा का दान करें और शमी पत्र अर्पित करके ओम पिंगलाय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
राजनीति से संबंधित व्यक्तियों को समाज सेवा का अवसर मिलेगा। घर में अतिथि आगमन का योग है और विद्यार्थी वर्ग गुरुजनों के सहयोग से अपने लक्ष्य को पूरा करने का प्रयत्न करेंगे। अपनी पढ़ाई पर फोकस आप रखें, लगन से पढ़ाई लिखाई करेंगे तो काफी सफल रहेंगे। कार्य क्षेत्र और सामाजिक जीवन में धैर्य व संयम से काम लें, सभी समस्याओं का अंत आप कर पाएंगे। पिता का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। व्यवसाय से जुड़े जातकों को ज्यादा ध्यान लगाने की आवश्यकता रहेगी, जिसकी वजह से लाभ की स्थितियां बेहतर होगी। कार्य क्षेत्र में अधिकारियों से तालमेल आपका बेहतर रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात काले वस्त्र में काले तिल रख करके शनि देवता के मंदिर में अर्पित करें। शमी पत्र चढ़ावें, यथाशक्ति शनि देवता को द्रव्य दक्षिणा चढ़ावें और ओम यमाय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। विद्यार्थी वर्ग लक्ष्य को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करेंगे तो सफल रहेंगे। सरकारी नौकरी करते हैं तो आज आपको कार्यस्थल पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी। कैरियर के लिए संघर्ष कर रहे हैं तो वही काम करें जिसमें आपको सम्मान मिले। और घरेलू स्तर पर आपको काफी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। किसी पुराने मित्र से मुलाकात के योग हैं, उसके साथ पुरानी यादों को ताजा करते हुए अच्छा समय व्यतीत करने का दिन है। और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से आपकी संपत्ति में वृद्धि के योग हैं। तो आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में तेल का दान करें, मिठाई का भोग अर्पित करके ओम शम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आप कामकाज में सुधार लाने के लिए कई योजनाएं तैयार करेंगे। किसी वरिष्ठ व्यक्ति या मित्र की सलाह पर आपके अटके हुए काम पूरे होंगे। व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आपको हो सकती है, लेकिन धीरे धीरे आपका सही समय हो जाएगा। चीजें वापस पटरी पर आएगी। जीवन साथी के कार्य क्षेत्र में उन्नति होने से मन आपका प्रसन्न होगा और आपका आर्थिक बोझ भी कम होगा। सायंकाल के समय किसी प्रियजन से उपहार प्राप्ति के योग हैं। तो आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है।
शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में काले उड़द का दान करें, शमी पत्र अर्पित करें और ओम कोणस्थाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आप प्रातः से ही ऊर्जावान स्वयं को महसूस करेंगे। व्यापार या कार्य क्षेत्र में अपने बलबूते पर समस्याओं का हल निकाल पाएंगे। संतान के विवाह आदि की चिंताएं खत्म होंगी और उनके कार्यस्थल पर तरक्की होने से मन प्रसन्न होगा। भूमि या वाहन आदि खरीदने के प्रबल योग हैं। हालांकि छात्रों को भविष्य के प्रति अधिक जागरूक होने की आवश्यकता रहेगी। जीवन साथी के साथ वाद विवाद की आशंका बन रही है। सायंकाल का समय धार्मिक क्रियाओं और परिवार के साथ व्यतीत करने का रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात गंध पुष्प अक्षत के द्वारा शनि देवता की पूजन करें और शनि देवता को पुष्प की माला अर्पित करके मिठाई का भोग लगावें और ओम मंदाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि राजकीय क्षेत्र से जुड़े जातकों को विशेष लाभ के योग हैं, मान सम्मान प्राप्ति के योग हैं। व्यापारी वर्ग के लिए आज पहली प्राथमिकता व्यवसाय की तरफ नजर रखना होना चाहिए। साथ ही आप कोई बड़ा निवेश आज कर सकते हैं जिसका आपको फायदा अवश्य मिलेगा। पारिवारिक धन संपदा में बढ़ोतरी के योग हैं और विद्यार्थी वर्ग को पढ़ाई करने का अच्छा अवसर प्राप्त होगा। पैतृक संपत्ति से संबंधित विवाद किसी वरिष्ठ अधिकारी की मदद से हल होता नजर आएगा। लाइफ में मधुरता आपके बनी रहेगी, लेकिन आज के दिन आपको खान पान पर ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका सुनहरा रंग है। सुनहरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के बाद शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शनि देवता के मंदिर में काली ध्वजा का दान करें, मिठाई का भोग अर्पित करके शमी पत्र चढ़ावें और ओम शम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। राजनीति से जुड़े जातकों को अच्छा जन समर्थन प्राप्त होगा। सरकारी क्षेत्र से जुड़े जातकों को आज लाभ होने के प्रबल योग हैं। कोई अच्छी सूचना आपको मिल सकती है जिससे आपका मन प्रसन्न होगा और पिता के सहयोग व आशीर्वाद से कोई नई योजना की शुरुआत आप कर सकते हैं जिसका लाभ भविष्य में आपको जरूर मिलेगा।
अगर किसी परेशानी से आप गुजर रहे हैं तो स्थितियां आपके नियंत्रण में आ जाएगी। व्यापारी वर्ग को नकदी की समस्या का समाधान मिलेगा। आज लाइफ आपकी बेहतर रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात यथाशक्ति भगवान शनि देवता की पूजा करें, 21 शमी पत्र अर्पित करें, श्रीफल चढ़ा करके ओम यमाय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि भविष्य को मजबूत बनाने के लिए किसी नई योजना पर काम करेंगे और विशेषज्ञों से सलाह लेंगे तो काफी सफल रहेंगे। अगर आप नई नौकरी आदि करना चाहते हैं तो समय आपके लिए सही नहीं है, थोड़ा समय रुक करके कहीं और अप्लाई करें। व्यापार स्थल पर किसी से बहस बहसबाजी में नहीं उलझें, अन्यथा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। विद्यार्थी वर्ग को प्रतियोगी परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत की आवश्यकता रहेगी। साथ ही पिछले कुछ समय से चली आ रही समस्याओं से मुक्ति आपको मिलेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता को तेल अर्पित करें, मिठाई का भोग लगा करके ओम श्री रुद्रगणाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा का सामना आपको करना पड़ सकता है। कुछ कार्यों में अवरोध उत्पन्न होगा, लेकिन धीरे धीरे करके सभी समस्याओं से आपको मुक्ति मिलेगी। घर या ऑफिस में जरूरी डॉक्यूमेंट्स को संभाल करके आप रखें। जीवन साथी की तरफ से आर्थिक लाभ मिल पाएगा और रिश्तों में आपके मजबूती आएगी। पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें और अपनी दिनचर्या उसी हिसाब से आप तय करें, अन्यथा अधिक भागदौड़ मानसिक तनाव आपको दे सकती है। सायंकाल के समय परिवार में किसी व्यक्ति से मतभेद हो सकता है। तो आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में काले तिल का दान करें, एक श्रीफल चढ़ा करके द्रव्य दक्षिणा चढ़ावें और ओम यमाय नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि विद्यार्थी वर्ग की किसी अनुभवी व्यक्ति से मुलाकात होने के योग है, जिसका अनुभव और मार्गदर्शन आपकी सहायता करेगा।
व्यापारिक यात्राएं आपकी सफल होगी। परिवार पर जरूरत से ज्यादा खर्च नहीं करें, अन्यथा आर्थिक स्थिति आपकी बिगड़ सकती है। लाइफ में कुछ नए अध्याय जुड़ेंगे जिससे मन आपका प्रसन्न होगा। इसी अवस्था में रहना पसंद आप करेंगे। निवेश से आपको लाभ के प्रबल योग हैं। कर्ज से आपको राहत मिलेगी। व्यापार व्यवसाय में जीवन साथी की सलाह आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगी। तो आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता को तेल से स्नान करावें, शुद्ध जल अर्पित करके मिठाई का भोग लगावें और ओम शम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।